आज की इस पीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप यूनियन बैंक के डेविट कार्ड, ATM कार्ड का पिन ओनलाइन कैसे जनरेट कर सकते हैं जिसके लिए आपको यूनियन बैंक के ATM में जाने के जुरूरत नहीं पड़ेगी आप घर बैटे अपने मोबाइल फोन से यूनियन बैंक के डेविट कार्ड, ATM कार्ड का पिन ओनलाइन जनरेट कर सकते हैं जो गाइस मैं हूनिलेस और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सुपर टेक्नलाजी में आपसे भी का स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं यूनियन बैंक के डेविट कार्ड का पिन ओनलाइन जनरेट करने के लिए अपने मोबाइल लेटाप में कोई ब्राउजर उपेन करना है ब्राउजर में आपको सर्च करना है यूनियन बैंक ओनलाइन.co.in या फिर पर इस वीडियो के डिस्किप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी आप उस पर क्लिक करेंगे तो यूनियन बैंक आफ इंडिया की ऑफिसियल वेबसाइट पर आएंगे तो यहां पर आपको मिल जाएगा वेलकम तो इंटरनेट बैं in लिए एंगे तो अपर सामने ऐसा राएंगा यहां पर आपको रीटेल यूजर लॉगिन कार्शीन मिलेगा दरब बना होता है अगर आपने तक लोगिन is किया है तो इस पर मैं एक लग सी वीडियो बना चुका हूं कि आप Union Bank की Internet Banking में कैसे registration कर सकते हैं जिसके लिए आपको branch नहीं जाना पड़ेगा आप घर बैठे registration कर सकते हैं और आपका Internet Banking घर बैठे अप्रोब भी हो जाएगा तो यहां से आपको अपना Internet Banking का user ID डालना है उसके बाद यहां से आपको यह verification डालना होता है यहां पर biggest value smallest value वेगर आएगा जो भी biggest value रहेगा तो यहां से आप डालेंगे उसके बाद यहां पर login बाले option पर click करेंगे जैसे आप login बाले option पर click करेंगे तो यहां अपने पासओर्ट बनाया था उस k talents ने यहां पर डालेंगे मैं अपना password यहां पर डाल देता हूं कि इसके बाद यहां पर आपको log in बाले option पर click करेंगे तो आप union bank के internet बांकिंग में लोग इन हो है जएकनल सर्विस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको शर्विस मिल जाएंगी विद्ण हैं से दोस्तों है उपने डेमांड का था प्डिद कर तके लिए दिव सकता है रिखेस्ट निई तो यहां पर आपको Operative Account वाले option पर click करना है, यहां से आपका account detail आ जाएगा, यहां से आपको अपना account select करना है, आपका account select करेंगे, उसके बाद नीची आएंगे, तो यहां पर आपको अपना card number select करना होता है, जो आपका card, आपकी account से link रहेगा, जो इसू रहेगा वो काड़ा जाएगा यहां पर आपको expiry date डालना है वहां से देखके आप expiry date कैसे डालना है यहां पर format बताए गया है कि आपको पहले तुरू का दो मन्त डालना है उसके बाद year डालना है जैसे आपका अगर मन्त है 07 है तो 07 डालेंगे अगर 25 यहां पर 25 डालेंगे 025 अगर आपका 11 महीना और 2026 रहेगा तो 11 26 ऐसे करके आप डालेंगे उसके बाद यहां पर आपको submit करना है जैसे आप submit करेंगे तो यहां पर एक नया screen कुल करा जाएगा यहां पर आपका account number रहेगा यहां पर आपका card number नीचे आएगे तो यहां पर आपको pin ड password डालना होता है और आपके registered mobile number पर OTP आता है जो mobile number आपके bank से link रहेगा उस पर OTP आएगा हमारे mobile नंबर पर OTP डालेंगे और जो आपने transaction password बनाए रहते हैं transaction password जब आप net banking create करते हैं उसी time आप transaction password बानने का option मिलता है तो जो आप transaction password बनाए रहते हैं उसी को यहां पर डालना ह मैं यहां पर सारा चीज fill up कर दिया हूँ देख सकते हैं उसके बाद नीचे यहां पर आपको submit का option मिलेगा यहां पर आप submit वाले option पर क्लिक कर देंगे जैसे आप submit कर देंगे तो यहां पर देख सकते हैं कि green pin has been set successfully याई आपका debit card का pin successfully set हो चुका है इस pin के जरिए आप ATM में cash build all कर सकते हैं या फिर online कोई transaction करना चाहते हैं तो online भी transaction कर सकते हैं तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने union bank के debit card कर पिन online generate कर सकते हैं इसके लिए आपको अपने ATM मसीन पर जाने का जूरूत नहीं पड़ेगा आई होब दोस्तों कि आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आए होगा अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए अपने friend के साथ share करिए मन में कोई doubt या problem है तो नीचे आप comments कर सकते हैं और मुझे Instagram पर follow करके वहाँ भी message कर सकते हैं या फिर particular इस वीडियो के description box में लिंक मिल जाएगी वहाँ से फालो कर सकते हैं और मेरे चैनल को subscribe जरूर कर लिए क्योंकि मैं आप लूंक रिशतर है knowledgeable and useful वीडियो लाता रहता हूं थैंक्स पर आचे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यूट आपक के साथ तक तक लिए ज